आज से नहाय-खाय के साथ लोक आस्था का महापर्व Chhath पूजा की शुरुआत हो गई है। चार दिनों तक चलने वाले इस पर्व के पहले दिन यानी कि आज नहाय-खाय है। इस दिन लौकी की सब्जी, चने का दाल और चावल खाने का महत्व है। इसको बनाने से लेकर खाने तक हर जगह शुद्धता और पवित्रता का विशेष ध्यान रखा जाता है। नहाय-खाय के दिन Chhath का व्रत रखने वाले पुरुष या महिला सात्विक भोजन का सेवन करते हैं। पहले दिन खाने में ऐसी चीज़ों को शामिल किया जाता है जिससे व्रत वाले दिन भूख प्यास कम लगे। नहाय-खाय के दिन बिना लहसुन प्याज की सब्जी बनाई जाती है। इस दिन लौकी और कद्दू की सब्जी बनाने का खास महत्व होता है। नहाय-खाय में लौकी, चना की दाल को भात के साथ खाया जाता है। पट-, पटना के मशहूर ज्योतिषविद डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी बताते हैं कि नहाय-खाय के दिन कद्दू और लौकी खाने के पीछे धार्मिक मान्यताओं के साथ वैज्ञानिक महत्व भी है। इससे शरीर में पानी की कमी नहीं होती है और 36 घंटों के निर्जला उपवास के दौरान जरूरी पोषण तत्वों की भरपाई के लिए खाना मददगार होता है। पटना के डॉक्टर पवन प्रकाश भी इस बात से सहमति रखते हैं। डॉक्टर और ज्योतिषविद के बताए हुए कारण के अनुसार Chhath व्रत के पहले दिन कद्दू की सब्जी और चने का दाल खाने का महत्व है। लौकी की सब्जी और चने के दाल को सात्विक भोजन माना जाता है। लौकी पचाने में आसान होती है और इसमें पानी की अच्छी मात्रा होती है, जिससे शरीर को एनर्जी मिलती है। लौकी में विटामिन भरपूर होते हैं जो व्रत के लिए शरीर को तैयार करने में मदद करते हैं। वहीं दालों में चना दाल को सबसे शुद्ध माना गया है। इससे भात खाने में आसानी होती है और पेट भी लंबे समय तक भरा रहता है। इसके साथ ही इस दिन कद्दू को इम्यूनिटी बूस्टर के तौर पर खाया जाता है, जो व्रतियों को 36 घंटे के लिए उपवास में मदद करता है। इसमें पर्याप्त मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है। कद्दू हमारे शरीर में शुगर लेवल को भी मेंटेन रखता है। इस प्रकार व्रतियों के लिए निर्जला उपवास करने में लौकी मददगार साबित होता है। सबसे खास बात, Chhath के समय लौकी का उत्पादन होने का समय होता है, इसलिए सभी वर्ग के लोगों को आसानी से मिल भी जाता है। पटना से Local18 के लिए सच्चिदानंद की ये रिपोर्ट।